हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे और इस कोरोना वायरस से बचे हुए होंगे। दोस्तों देखिए, आज एक डबल प्लेट का कंट्रोलर आया है मेरे पास। ये देखिए CY का है, ठीक है। आज मैं नॉर्मली छोटा ही वीडियो क्लिप डालूंगा, ज़्यादा बड़ा क्लिप नहीं डालूंगा, ठीक है। ये देखिए, ये CY का मॉडल का कंट्रोलर है, देखिए दिख रहा है, देखिए। अब इसमें क्या, ये पहले एक बार कहीं रिपेयर हो चुका है, लेकिन इसमें देखिए एक रिपेयरिंग यहाँ से हुआ है, उन्होंने थोड़ी सी गलती की हुई है और ये इसमें मॉसफेट लगाते ही उनका शायद मॉसफेट ब्लास्ट हो गया या कुछ भी दिक्कत है, तो इन्होंने काफ़ी मशक्क़त की है इसके अंदर एक कंट्रोलर को रिपेयर करने के लिए, लेकिन ये रिपेयर नहीं हुआ, ठीक है। तो चलिए मैं इसके ऊपर थोड़ा सा मैं ज़्यादा डिटेल में जानकारी दूंगा और छोटा सा जो वीडियो है, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं है। दोस्तों अगर आपका मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। और देखिए दोस्तों, आप लोगों को इतना मैं सपोर्ट करता हूं, आप लोगों को, आप लोग फ़ोन करते हैं तो भी मैं रिप्लाई ज़रूर करता हूं और फ़ोन भी रिसीव कर ज़रूर करता हूं। तो कम से कम दोस्तों एक तो लाइक बनता है मेरे वीडियो को यार, इतना मेहनत करता हूं आप लोगों के लिए, तो एक लाइक तो दबा के ठेंका मारते चले जाइए। बस वहाँ पे जो बेल आइकन का ऐसे बटन बना हुआ उसको दबा दीजिए लाइक वाला, और बस इंजॉय आप भी कीजिए, ताकि मेरे को भी आप लोगों से उत्साह मिले। जो मेरे जो दोस्त हैं, मेरे फैमिली यूट्यूबर फैमिली हैं, वो हमारे को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, हमारे को पता तो लगे मेरे वीडियो कैसे आप लोगों को लग रहा है, है ना। और आपको अगर ई रिक्शे का कोर्स करना है तो आप मुझे डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर मेरा 8931000172। डायरेक्टली कॉल कीजिए दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। कॉलिंग का टाइम सुबह 10 बजे से लेकर शाम को 6 बजे तक है, आपका जब मर्जी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये देखिए इसमें क्या है, देखिए एक तो इन्होंने बहुत गंदा काम कर रखा है जहाँ पे हो रखा है। देखिए मैं सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, आज कैमरा मैंने स्टैंड पर नहीं लगाया है, मैंने सोचा छोटा सा वीडियो बनाना है अपने फैमिली के लिए फटाफट सा। देखिए इसमें क्या है, देखिए मैं दिखा रहा हूँ। देखिए एक तो इन्होंने देखिए ये बहुत गंदा काम किया हुआ है। देखिए इनका कोई भी पिन सही से सोल्डरिंग नहीं है। देखिए ये देखिए ये क्या निकला, देखिए दिख रहा है ना, कोई सोल्डरिंग पिन सही से नहीं है। लेकिन उन्हें ना, इन्होंने रिपेयर तो किया, लेकिन उसमें एक और काम किया। क्या काम किया, देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे एक 4R7 का रेजिस्टेंस लगता है। देखिए मैं दिखा रहा हूँ, ये देखिए, देखिए नॉर्मली मैं दिखाऊं इस पीसीबी के दूसरे पीसीबी के अंदर दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए ये बीच में लगा है 4R7 का, तो देखिए क्या किया, यहाँ पे जंपर लगा दिया हुआ है। लेकिन आपने कभी ऐसा नहीं करना है। जंपर लगाने से क्या होता है कि मान लीजिए कि अगर ये मॉसफेट शॉर्ट होता है, मॉसफेट शॉर्ट होता है तो वो हर जगह किसको मिलेगा जाके, ये माइक्रो आईसी को मिलेगा हर जगह, ये माइक्रो आईसी शॉर्ट हो जाएगी इसकी, ठीक है। और देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस वगैरह लगी होती है और ट्रांजिस्टर वगैरह लगा है, ये चीज़ें शॉर्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो कभी भी आपको ये जंपर जो लगा हुआ है इसको कभी भी जंपर नहीं लगाना है। यहाँ पे आप 4R7 या 10 ओम्स या 15 ओम्स या 20 ओम्स का रेजिस्टेंस आप लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपने कभी भी डायरेक्टली इसको नहीं करना है, ठीक है। अगर इसको आप डायरेक्ट कर देते हैं तो डायरेक्टली हमारा माइक्रो कंट्रोलर ख़राब हो जाएगा और ये कंट्रोलर बेकार हो जाएगा। लेकिन अभी एक चीज़ और बताएं, अभी तक का मेरे एक्सपीरियंस में बहुत अच्छा कंट्रोलर है। इसमें फ़ायदा क्या है, देखिए रिपेयरिंग तो थोड़ी डिफिकल्ट है और महंगी भी है रिपेयरिंग, मैं ये मानता हूँ, कहता भी हूँ, आपसे कह भी रहा हूँ, लेकिन रिपेयर इसमें क्या फ़ायदा, ये एक तो लोड बहुत अच्छा उठाता है, लोड भी बहुत अच्छा उठाता है ये कंट्रोलर, और पिकअप भी बहुत ज़बरदस्त होता है इसमें, लोडिंग का कैपेसिटी बहुत अच्छा है। इस कंट्रोलर को चेक करो। और ये देखिए ये कंट्रोलर और आया हुआ है मेरे पास, ये देखिए यहाँ पे देखिए हीट सिंक के जगह देखिए क्या किया हुआ है, मॉसफेट को कैसे चिपकाया हुआ है। तो देखिए ये मॉसफेट को वो फेविक्विक होता है उसे चिपकाया हुआ है, देखिए। तो मैं ऐसा कहता हूँ, देखिए मैं साफ सुथरी बात कहना चाहता हूँ, आप लोग शुरू से मेरे को जानते हैं, मैं क्लियर ही बात करता हूँ। देखिए कोई काम अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो उसको मना करने में बहुत अच्छा है, जबकि उसको आप मॉसफेट लगा के वापस करने में बहुत दिक्कत होता है। मान लीजिए एक छोटी बात बताता हूँ, एक छोटी बात बुरा ना लगे आपको। देखिए इसमें क्या है कि एक मॉसफेट आपका 26 से 27 रुपए का मॉसफेट है, आपने इसमें 4 मॉसफेट चिपका दिए, कस्टमर ने आपने 4 मॉसफेट चिपका दिए। अब क्या किया कि आपने ये कंट्रोलर आपसे चालू नहीं हुआ, तो इसमें क्या है, मोस्ट कंट्रोलर कस्टमर तो बोलेगा भैया हमारा कंट्रोलर वापस दे दो। अब क्या करेंगे, इसको दोबारा छुड़ाएंगे आप? नहीं, आप दोबारा नहीं छुड़ाएंगे, आप इसको लगे हुए ही दे देंगे। तो इसलिए मैं कहता हूँ अगर आपको किसी प्रकार की फुल नॉलेज नहीं है तो उस चीज़ का कोर्स ज्वाइन कीजिए, उस चीज़ को समझिए। मैं ये नहीं कहता मेरे से कीजिए, कहीं भी कीजिए, लेकिन उस चीज़ को बहुत अच्छे से समझिए। मेरे कहने का मतलब ये है, मैं ये नहीं कहता आप मेरे से कोर्स लीजिए, मैं ये नहीं बिल्कुल भी नहीं कहता, आपको जहाँ से कोर्स लेना हो वहाँ से लीजिए, लेकिन ये चीज़ को ध्यान रखिए, जब तक आप परफेक्ट मिस्त्री नहीं होंगे तब तक आपका कोई भी काम परफेक्ट नहीं होगा और कोई भी आदमी आपको परफेक्ट नहीं कहेगा कि भैया उसका काम सही है या फिर कोई दिक्कत है उसमें। ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। तो फिलहाल चलिए आज की वीडियो इतने ही है और फिर मिलते हैं नए टॉपिक पे। जय हिंद, वंदे मातरम। और आपको ये तो वीडियो मैंने डाल ही रखा है कि मॉसफेट कैसे बदलना है, तो जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।